हेलो स्टूडेंट, मैं doctor Anil Arora, department of botany, Dungar college bikaner से। आज के इस वीडियो में हम इवोल्यूशन ऑफ ecosystem के बारे में बात करेंगे। हम पारितंत्रों के उद्विकास के बारे में बात करेंगे। इन नेचर, वेजिटेशन और plant communities are changing from time to time. प्रकृति में पादप समुदाय समय-समय पर परिवर्तित होते रहते हैं। In the same place the replacement of the old plant community by a new plant community is called vegetation succession. एक ही स्थान पर एक पादप समुदाय के जगह किसी दूसरे पादप समुदाय का विकसित हो जाना वेजिटेशन सक्सेशन कहलाता है। हम इसे, अ, वनस्पति अनुक्रमण कहते हैं। Similarly, an ecosystem is replaced by another ecosystem which we call the ecosystem evolution. इसी प्रकार जब एक पारितंत्र की जगह दूसरा पारितंत्र विकसित हो जाता है तो हम इसे ecosystem इवोल्यूशन या पारितंत्र उद्विकास कहते हैं। The history of earth is divided into four great eons starting 4540 million years ago with the formation of the planet. हमारे इस प्लेनेट की उत्पत्ति के साथ जो, अ, 4540 मिलियन ईयर्स अगो हुई थी से लेकर आज तक हम समय को चार इयोन्स या चार युगों में बांट सकते हैं। Each eon saw the most significant changes in Earth's composition, climate and life. प्रत्येक युग पृथ्वी पर होने वाले परिवर्तनों का गवाह है, जिसमें मुख्यतः अर्थ का कॉम्पोजिशन या संगठन, अर्थ की जलवायु या अर्थ पर जीवन है। It means abiotic and biotic components. इसका अर्थ है कि समय-समय पर इन युगों में पृथ्वी पर पाए जाने वाले अजैविक और जैविक कारक जो हैं वो परिवर्तित होते रहे हैं और यही जो परिवर्तन है वो ecosystem इवोल्यूशन या पारितंत्र उद्विकास का आधार होते हैं। हमें प्रत्येक युग में होने वाले एबायोटिक और बायोटिक परिवर्तनों को पढ़ना है। अगर हम इन्हें समझ लेते हैं तो हम इवोल्यूशन ऑफ ecosystem को समझ पाएंगे। अगर इन युगों की बात करें तो सबसे पहले the Hadean eon, uh, represents the time before a reliable record of life. जीवन का कोई, जब जीवन नहीं था तब का जो युग है उसे हम हेडियन युग कहते हैं या हेडियन इयन कहते हैं। It begins with the formation of the planet and ended 4 billion years ago. यह, अ, जो युग है इसकी शुरुआत चार बिलियन, अ, अ, इसकी शुरुआत बहुत पहले हुई थी और इसका अंत जो है वो 4 बिलियन ईयर्स अगो हो गया था, या हम कह सकते हैं 4000 बिलियन ईयर्स अगो हो गया था। इसके पश्चात, अ, आर्कियन और प्रोटेरोजोइक युगों की शुरुआत हुई, जिनमें पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति हुई या जीवन की शुरुआत हुई, और वहीं से हमें जो, अ, पहले के जो शुरुआती जो उद्विकास हैं परितंत्र में वो दिखाई पड़ते हैं। The succeeding eon is, uh, Phanerozoic. इसके बाद आने वाला जो युग है उसे हम फेनेरोजोइक युग कहते हैं। An eon of arthropods, fishes and the first life on the land. इस युग में, अ, जो जीवन की उत्पत्ति हुई थी, फर्स्ट लाइफ जीवन का उद्भव हुआ था, और यही युग आर्थ्रोपोड्स और फिशेज, अ, की उत्पत्ति का भी युग है। अ, यह युग, यह युग पृथ्वी पर होने वाले अनेक परिवर्तनों का साक्षी है, जिनमें, अ, डायनासोर का नष्ट हो जाना महत्वपूर्ण है। इसी युग के अंदर हम मैमल्स का उद्भव देखते हैं और रिकॉग्नाइजेबल ह्यूमन यानी पहचान योग्य जो, अ, ह्यूमन बींग्स थे, जो मानव थे, वो उनकी होमोसेपियंस जो थी उनकी शुरुआत हो गई थी। यह समय लगभग, अ, 2 बिलियन ईयर्स अगो था, जो लगभग, अ, अ, सॉरी, 2 मिलियन ईयर्स अगो था। The evolution of ecosystem through different eon is as follows. हम इन विभिन्न युगों में होने वाले, अ, जो पारितंत्रों में जो परिवर्तन थे या पारितंत्रों के जो उद्विकास था उसको एक एक करके हम अब देखते हैं। सबसे पहले हेडन युग की बात करते हैं। यह युग 4540 मिलियन ईयर अगो से 4000 मिलियन ईयर अगो तक था। The earth is formed out of debris around the solar, uh, protoplanetary disc. इस समय पर पृथ्वी की डेब्रीज से एक कचरे के रूप में, एक, एक, एक सूर्य के टुकड़े के रूप में उत्पत्ति हुई थी। देयर इज नो लाइफ, तब कोई जीवन नहीं था। Temperatures are extremely hot with frequent volcanic activity and hellish looking environments, hence the eon names which comes from the Hades. इस युग में जीवन नहीं था, तापमान बहुत अत्यधिक तापमान था और ज्वालामुखी जो एक्टिविटीज़ हैं, ज्वालामुखी का फटना निरंतर होता रहता था। एक प्रकार से नरकीय पर्यावरण हम जिसे कह सकते हैं, हेलिश नरकीय पर्यावरण है वो था। तो हेड्स के नाम के आधार पर ही इस युग का नाम हेडियन रखा गया है। हेड्स को नरक का देवता भी कहा जाता है। The atmosphere is nebular, जो वायुमंडल था वो क्लाउडी था। नेबुलर का मतलब वहाँ बादलों, गैस इत्यादि, वो वैसा एक वायुमंडल वहाँ पर उपस्थित था। पॉसिबल अर्ली ओशंस और बॉडीज ऑफ लिक्विड वाटर, और इसी युग के अंदर जो शुरुआती जो महासागरीय क्रियाएं हैं वो प्रारंभ हुई और पानी की बनने की शुरुआत भी, और पानी की बॉडीज़ जो होती हैं, पानी बनने के क्या, पानी की बॉडीज़, पानी के स्रोत बनने का समय भी यही युग है। अगला युग है आर्कियन युग। इस युग जो 4000 मिलियन ईयर्स अगो प्रारंभ हुआ और लगभग 2500 मिलियन ईयर्स अगो तक रहा। Prokaryotic life, the first form of life, emerges at the very beginning of this eon. इस युग की शुरुआत में प्रोकैरियोटिक लाइफ की शुरुआत हो गई थी in a process known as abiogenesis, जिसे हम जीवो उत्पत्ति कहते हैं। The continents of Uar, Vaalbara and Kenorland may have existed around this time. इस समय पर कॉन्टिनेंट्स बन गए थे, महाद्वीपों का निर्माण हो गया था, जिन्हें हम यूआर, वल्बरा एंड किनोरलैंड के नाम से जानते हैं। The atmosphere is composed of volcanic and green houses. वायुमंडल में बहुत सारी ज्वालामुखी गैसें और ग्रीन हाउस गैसेज जो हैं, जिन्हें हम हरित गृह गैसें कहते हैं, वो यहाँ पर उपस्थित थी। इस युग का ऐसा पर्यावरण था। अगला युग या अगला इयोन है प्रोटेरोजोइक इयोन, जो 2500 मिलियन ईयर अगो प्रारंभ हुआ, तब से लेकर के 541 मिलियन ईयर्स अगो तक रहा। The name of eon means early life. इस युग का नाम का अर्थ है अर्ली लाइफ, अर्थात प्रारंभ का जीवन। Eukaryotes, eukaryotes, a more complex form of life emerges including some forms of multicellular organism. Eukaryotic प्रकार के जीवन की शुरुआत इसी युग में हुई और कुछ जटिल प्रकार की जो जीवन है उसका प्रारंभ इसी युग में हुआ। Bacteria begin producing oxygen, shaping the third and current of earth atmosphere.
जीवाणुओं ने ऑक्सीजन बनाना शुरू कर दिया और धीरे-धीरे जैसा पृथ्वी का आज का वायुमंडल है उसी प्रकार के वायुमंडल का निर्माण इस युग में प्रारंभ हो गया था। Plants, later animals and possibly early forms of fungi form around this time. इस समय पर पादपों, जंतुओं और कुछ कवकों, कुछ कवक प्रजातियों की उत्पत्ति भी हुई मानी जाती है। The early and late phases of this eon may have undergone snowball earth periods. इस युग के शुरुआत में और लगभग अंत के कुछ समय में हम स्नोबॉल अर्थ देखते हैं, अर्थात उस समय पर पृथ्वी का तापमान बहुत कम हो गया था, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से भी नीचे चला गया था। The early continents of Columbia, Rodinia and Pannotia in that order may have existed in this eon. इस युग के अंदर कोलंबिया, रोडिनिया और पेनोटिया या पेनोशिया जो कॉन्टिनेंट्स थे, जो महाद्वीप थे, वो उपस्थित थे। अगला युग फेनेरोजोइक युग कहलाता है, जो 541 मिलियन ईयर अगो से आज तक का युग कहलाता है। Complex life including vertebrates begin to dominate the earth's ocean in a process known as the Cambrian explosion. इस युग में एक कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन हुआ, जिसका अर्थ है कि जटिल प्रकार के जीवन की इस युग में शुरुआत हो गई और वर्टिब्रेट्स जो है वो धीरे-धीरे इस पृथ्वी पर डोमिनेट, प्रभावी जाति के रूप में, प्रभावी जातियों के रूप में स्थापित होना शुरू हो गए। विशेषतः महासागरीय वातावरणों में या महासागरों में वर्टिब्रेट्स जो थे वो प्रभावी जातियों के रूप में उत्पन्न होने शुरू हो गए। Pangaea forms and later dissolves into the Laurasia and Gondwana, which in turn dissolve into the current continents. इसी युग के अंदर जो पेंजिया, जो प्रारंभिक एक कॉन्टिनेंट था, महाद्वीप था, वो <coughs> लॉरेशिया और गोंडवाना में विभाजित हुआ और धीरे-धीरे आज के जो कॉन्टिनेंट्स हैं, आज के महाद्वीप हैं, जो वो बनने लगे और पूरी तरह से बन करके तैयार हो गए, जिन्हें हम Asia, North America, South America, Australia, Africa इत्यादि नामों से जानते हैं। Gradually life expands to land and familiar forms of plants, animal and fungi begin appearing, including annelids, insects and reptiles. Hence the eon's name, which means visible life. इस युग का नाम ही विजिबल लाइफ है। इस युग के नाम का अर्थ ही विजिबल लाइफ है, अर्थात दृश्य जीवन का प्रारंभ जो है इस युग में हो गया। समुद्रों से जो जीवन था वो प्रभावी रूप से स्थलीय क्षेत्रों में विकसित होना शुरू हो गया और बहुत से जो पादप प्रजातियां हैं, जंतु की जातियां हैं, कवकों की जातियां हैं, वो विकसित हो गई, जिन्हें हम आज भी पहचान सकते हैं। Several mass extinctions occur among which birds, the descendants of non-avian dinosaur and more recently mammals emerges. और इसी युग के अंदर बहुत सारे पक्षियों का, बहुत सारे मैमल्स का जो है वो उद्भव हुआ। Modern animals including human evolve at the most recent phases of this aeon. इस युग के अंत काल के अंदर जो है आधुनिक जीवों का, जिसमें मानव भी सम्मिलित है, उसका उद्भव हुआ, उसका उद्विकास हुआ। Thank you so much.